भारतीय बैंकों ने बीते वित्त वर्ष में दो लाख नौ हजार करोड़ रुपए से ज्यादा के लोन बट्टे खाते में डाल दिए हैं। इसके साथ पिछले पाँच साल में बैंकों ने जो बट्टे खाते में कर्ज डाला है उसका आंकड़ा दस लाख सत्तावन हजार करोड़ रुपए का है। इंडियन एक्सप्रेस ने एक RTI लगाई, इस RTI में ये जानकारी मिली कि वित्त वर्ष 2012-13 के बाद राइट ऑफ हुए कर्ज का आंकड़ा पंद्रह लाख इकतीस हजार करोड़ रुपए। हालाँकि कुछ कर्ज की रिकवरी भी हुई है, बाईस तेईस के दौरान पैंतालीस हजार करोड़ रुपए और इससे पहले इक्कीस बाईस में तैंतीस हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा रिकवर भी हुए थे। राइट ऑफ बैंक डाल जरूर देते हैं प्रोविजनिंग करने के बाद, लेकिन उसके बाद भी उसकी रिकवरी की जो कोशिशें होती हैं उनको जारी रखते हैं और इसी वजह से रिकवरी होती है। सर, इतना बड़ा आंकड़ा बट्टे खाते में डाला गया, इसको कैसे समझा जाए?
पंद्रह लाख करोड़ रुपए के आसपास का, का राइट ऑफ मतलब भारत के हाल फिलहाल के बैंकिंग इतिहास में ये, ये बहुत बड़ा नंबर है क्योंकि अगर आप भारत का टोटल ग्रास NPA देखें बैंक बैंकों का जो 2018 में 10 लाख करोड़ रुपए था जो मार्च 2023 में घट के पाँच दशमलव पाँच पाँच लाख करोड़ रुपए रह गया है तो इसमें NPA को कम करने में ये जो राइट ऑफ किए गए हैं जो बट्टे खाते में डाले गए लोन हैं इनकी इनका इनकी इनकी सबसे बड़ी भूमिका है। और ऐसा इसलिए वो किया गया कि बैंकों की बैलेंस शीट से इन में और बैंकों के NPA में इनका इनका असर समाप्त किया जा सके और NPA को कम किया जा सके। तत्काल जैसे जैसे बैंकों ने एग्रेसिवली राइट ऑफ करने शुरू किए, दो लाख करोड़ पिछले साल राइट ऑफ किए, भारत में बैंकों का NPA घटकर दस लाख करोड़ से पाँच लाख करोड़ रुपए पे आ गया, अगर आप तीन साल के, चार साल के के हिसाब से देखें। लेकिन इससे दो चीज़ें बताती है। एक महत्वपूर्ण बात यह कि भारत के पूरे के पूरे सिस्टम में इतने बड़े नेटवर्क में जहाँ बैड बैंक है, जहाँ जहाँ डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल हैं, ए आर सीज़ हैं, जहाँ पर आ, और भी बैंकों के के, आ, के तमाम मैकेनिज्म हैं, एन सी एल टी है, बैंक्रप्सी अदालतें हैं, उसके बाद भी बैंकों के लोन की रिकवरी बिल्कुल नहीं है। बैंकों को अपने अपने बैलेंस शीट से, अपने मुनाफों से इसके लिए प्रोविजनिंग करनी होती है, यानी इसके बदले पूंजी लगानी होती है और इसके बाद इन्हें राइट ऑफ कर दिया जाता है। तकनीकी तौर पर इन्हें बैंकों की बैलेंस शीट में वसूली के लिए छोड़ दिया जाता है, पर ये बैंक ये लोन एक तरह से बैंकों की बैलेंस शीट्स बैलेंस शीट्स में अब एक स्लीपिंग स्थिति में पहुंच जाते हैं, जहां इनका इनकी गणना बैंकों पर बकायदारी में नहीं होगी। ये दो बड़ी चीज़ें बता रहा है कि ये राइट ऑफ बढ़ना और भारत में बैंकों में डेट रिजोल्यूशन के लिए मैकेनिज्म बनना, ये दोनों चीज़ें एक दूसरे की पैराडॉक्स हैं। पिछले पाँच छः साल में, सात साल में सरकारों की तरफ से जितनी कोशिशें डेट रिकवरी बढ़ाने के लिए की गई हैं, उसकी तुलना में राइट ऑफ बढ़ते चले गए हैं। यानी एक तरफ सरकारें ये कोशिश करती हैं कि बैंकों के कर्ज की वसूली हो जाए और दूसरी तरफ बैंकों से ये भी कहती हैं कि बैंकों अपने लोन को राइट ऑफ करके अपनी बैलेंस शीट की ड्रेसिंग करें, अपने बैलेंस शीट को ठीक करें और उसमें NPAs कम दिखाई दें। ये आंकड़ा हमें बता रहा है।